बच्चों के शीघ्र विवाह के लिए अमावस्या को, पूर्णिमा को, एकादशी को, सभी बड़े त्योहारों पर अगर आप कोई छोटा सा भी उस दिन उपाय करते हैं तो तुरंत बच्चों को फ़ायदा होता है और विवाह योग बनते हैं। ये सभी माताएं जानती हैं कि इन विशेष दिनों में कुछ विशेष शक्तिशाली ऊर्जाएं पृथ्वी पर विचरण करती हैं, जो कि आपके मन की कामना को तुरंत सुनती हैं और तुरंत आपके मनोकामना पूर्ण करती हैं। तो ऐसे में ही वैशाख की अमावस्या बहुत चमत्कारी अमावस्या है, क्योंकि वैशाख का महीना अपने आप में बहुत पवित्र महीना है, जो विष्णु भगवान को समर्पित है, जो कृष्ण भगवान को समर्पित है और जो भोलेनाथ को समर्पित है। इस दिन अगर आप बच्चों के शीघ्र विवाह के लिए एक छोटा सा भी उपाय करते हैं, छोटा सा भी एक काम करते हैं, उनके निमित्त एक दीपक भी प्रज्वलित कर देते हैं, तो भी आपकी मनोकामना तुरंत पूर्ण होती है। तो ऐसे में बात करते हैं कि किस प्रकार से आप उपाय करेंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार, आप सबका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ वीना शर्मा। अगर आप वीडियो पसंद करते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हों तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपका सब्सक्राइब हमारी हिम्मत और हौसला है और आपका शेयर जब किसी दूसरे के जीवन में फ़ायदा देता है, लाभ पहुंचाता है, खुशियां देता है, तो आपके जीवन में भी अपने आप ऑटोमेटिकली खुशियां आनी शुरू हो जाती हैं, लाभ मिलना शुरू हो जाता है, फ़ायदा होता है। वैशाख अमावस्या सात मई को है। अमावस्या देखिए मंगलवार की पड़ रही है और मंगलवार हनुमान जी को समर्पित दिन होता है। मंगलवार के दिन आप एक छोटा सा काम करेंगे, आप अपने घर में भी कर सकते हैं और आप मंदिर में जाके भी इस उपाय को कर सकते हैं। इस उपाय को माता-पिता भी कर सकते हैं और बच्चे भी कर सकते हैं, लेकिन विशेष तौर से मैं रिक्वेस्ट करूंगी, निवेदन है मेरा कि माताओं को इस दिन अपने बच्चों के लिए ज़रूर इस उपाय को करना चाहिए, क्योंकि वैशाख की अमावस्या और पूर्णिमा दोनों ही बहुत चमत्कारी और विशेष फल देने वाली होती हैं। आप सुबह के समय में नहा धो के आपके घर में ही कुछ तैयारी कर लीजिए। कुछ सामग्री की भी आपको ज़रूरत पड़ेगी जो मैं आपको बता रही हूँ। सामग्री में आपको चाहिए एक केले का पत्ता, बहुत सुंदर सा, साफ, कटा-फटा नहीं होना चाहिए। और ये केले का पत्ता आप कहीं से भी ले सकते हैं। आप अपने आपके घर में केला लगा हुआ है तो वहाँ से ले लें, किसी मंदिर या पार्क में लगा हुआ हो तो वहाँ से ले लीजिए, आस पड़ोस में लगा हो तब भी आप ले सकते हैं। केले का पत्ता एक ले लीजिए। मंगलवार का दिन होगा, सुबह में नहा धो के आठ नौ बजे तक इस उपाय को कर लें। और केले के पत्ते के साथ आपको जो दूसरी सामग्री चाहिएगी वो चाहिएगा थोड़ा सा सिंदूर या रोली, जिसे आप कुमकुम भी कहते हैं। सिंदूर ऑरेंज कलर का होता है और जो रोली या कुमकुम जिसे आप कहते हैं वो रेड कलर का होता है। तो आप उनमें से कोई भी ले सकते हैं। और इसके साथ चाहिए आपको थोड़ा सा चमेली का तेल। जैसा कि मैंने पिछले भी वीडियो में बताया था कि आजकल अगर आप बाज़ार में सिंदूर लेने जाते हैं तो सिंदूर के पाउच के साथ आपको चमेली के तेल का पाउच भी साथ में जुड़ा हुआ मिलता है। तो आपको विशेष तौर से अलग से चमेली का तेल लाने की ज़रूरत नहीं है। और अगर आप पूजा घर में आपके रखते हैं चमेली का तेल पूजा के लिए, या सिंदूर भी होता है, तो आप वहाँ से भी इसे प्रयोग में ले सकते हैं। अब आपको चमेली का तेल और सिंदूर दोनों को थोड़ा गीला कर लेना है। थोड़ा सा किसी भी बर्तन में, कटोरी में उसे गीला कर लीजिए। और गीला करने के बाद यानी कि एक पेस्ट सा बन जाएगा। उसके बाद से आपको आपकी जो रिंग फिंगर है, लड़कियां हो चाहे लड़के हों या माँ हो, कोई भी हो, उनकी रिंग फिंगर से आपको सिंदूर और तेल लेकर केले के पत्ते पर आपको एक त्रिकोण बनाना है। जैसे बच्चे पढ़े लिखे सब जानते हैं कि त्रिभुज क्या होता है, उसे ही हम त्रिकोण कहते हैं और माताएं भी त्रिकोण के नाम से जानती हैं सभी। तो एक त्रिकोण बना लीजिए, उस पर बीच सेंटर में बना लीजिए त्रिकोण। और त्रिकोण बनाने के बाद बीच में आपको अंग लिखना है। जैसे कि आपको अभी आगे इसकी आकृति बनी हुई भी बता रही हूँ कि किस तरह से आपको एक त्रिभुज बनाना है, यानी कि त्रिकोण बनाना है, उसके अंदर आपको अंग लिखना है। इस त्रिकोण को और इस अंग को लिखने में आपके रिंग फिंगर से आपको बहुत ज़्यादा कोई कलाकारी की ज़रूरत नहीं है। जिस तरह से आप साधारण तौर पर अपनी अंगुली से जैसे भी बना सकते हो, एक त्रिकोण बनाइए और उसमें अंग लिख दीजिए, जिस तरह से भी लिखा जाए। हालांकि पत्ता जो होता है वो चिकना होता है केले का, और चिकने भाग के साइड में ही आपको ये लिखना होगा। तो ज़्यादा इसमें आप चिंता ना करें कि अच्छे तरह से नहीं बना है या कैसा बना है। जैसे भी आप बना सकते हो, लेकिन उसकी आकृति यही होनी चाहिए जो अभी आपके स्क्रीन पर चल रही है। इस आकृति से आप बना लीजिए और बनाने के बाद इस पत्ते को एक लोटा जल को लेकर, एक दीपक लेकर आपको शिव मंदिर में जाना चाहिए। अगर आपके पूजा घर में शिवलिंग है तो आप इस उपाय को आपके घर में भी कर सकते हैं, और अगर शिवलिंग नहीं है आपके, जैसे कि केले का पत्ता बहुत बड़ा सा होता है, तो आप अगर मंदिर में जाके इस उपाय को करते हैं तो ज़्यादा ठीक रहेगा। घर में छोटा शिवलिंग होता है जिस पर केले का पत्ते के से उपाय करना थोड़ा दिक्कत लग सकती है आपको, इसलिए आप इस पत्ते को लेकर जिस पर आपने ये लिखा हुआ है इसे घर से ही तैयार करके आप शिव मंदिर ले जाएं। और शिव मंदिर जाने के बाद सबसे पहले आपको शिवलिंग के पास बैठकर दीपक प्रज्वलित करना चाहिए। दीपक प्रज्वलित करने के बाद आप गणपति भगवान को याद करें, माँ पार्वती को याद करें और कार्तिकेय भगवान को याद करें, यानी कि कुल मिला के शिव परिवार को सबसे पहले याद करें, उनको नमस्कार करें और आपके उपाय की सफलता के लिए प्रार्थना करें। हर प्रकार की विघ्न बाधा दूर करने की, रुकावटें दूर करने की, मुश्किलें दूर करने की विनती प्रार्थना करें। माँ हो तो बच्चों के शीघ्र विवाह में जितनी भी परेशानियाँ आ रही हैं उन सबको दूर करने के लिए प्रार्थना करें। जैसा कि आप सभी जानते हैं, गणपति भगवान हर विघ्न बाधा को दूर करने वाले हैं। तो उसके बाद से अब आपके पास जो एक लोटा जल है उससे भोलेनाथ का अभिषेक कर दीजिए नमः शिवाय के जप के साथ।
अभिषेक करने के बाद आपके पास जो पत्ता है केले का, इस पत्ते को आपको अर्पित करना है भोलेनाथ पर, यानी कि इसका जो लिखा हुआ हिस्सा है ये ऊपर की तरफ रहेगा और दूसरा हिस्सा नीचे की तरफ रहेगा। और इसकी जो डंडी है वो जहाँ माता अशोक सुंदरी का स्थान होता है, यानी कि जहाँ से जल बहकर नीचे जाता है, उस स्थान की तरफ इसकी डंडी रहेगी और पत्ता इस प्रकार से आप अर्पित करेंगे। अपनी मनोकामना बोलते हुए शीघ्र विवाह के लिए, तुरंत विवाह योग बनाने के लिए, और उसके बाद से वहीं मंदिर में बैठ जाइए अर्पित करने के बाद। और ये जो मंत्र आपके स्क्रीन पर आ रहा है, ओम रुद्राय नमः, इस मंत्र का आपको बिना किसी संख्या के, बिना किसी माला के जप करना है चार पाँच मिनट तक। जितना आप मन लगा के श्रद्धा और भावना के साथ सच्चे मन से इस मंत्र का जाप करेंगे, उतनी ही जल्दी ये आपका उपाय इफेक्टिव होगा और तुरंत आपको इसके रिजल्ट मिलेंगे। इस मंत्र को आप बिना किसी संख्या के मन ही मन जाप करें और भोलेनाथ से बच्चों के शीघ्र विवाह की प्रार्थना करें। बच्चे खुद हो तो अपने खुद के लिए प्रार्थना करें। यह उपाय अमावस्या के दिन आप किसी भी अमावस्या को कर सकते हैं। वैसे अगर मैं कहूँ तो वैशाख की अमावस्या पर अगर आप इस उपाय को करते हैं तो आपको तुरंत अगले दिन से ही इसके लाभ मिलना शुरू हो जाते हैं। यानी कि रिश्ते आना, रिश्ते की बात चलना, रिश्ता पक्का होना। जिस रिश्ते की आप उम्मीद कर रहे हैं कि नहीं हो रहा, उसी रिश्ते की बात वापस चलेगी और वही रिश्ता बच्चों का पक्का होगा। आप इस उपाय को इसी श्रद्धा भावना के साथ करें, तुरंत भोलेनाथ की कृपा बनेगी, रुद्र भगवान प्रसन्न होंगे आप पर। कमेंट में ओम रुद्राय नमः जरूर लिखना। शीघ्र विवाह होगा। Thanks for watching.